नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Jaiswal home stay में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने invoice का पेमेंट credit card के माध्यम से किस प्रकार कर सकते हैं। देखिए, ये फीचर्स पहले नहीं था, ये फीचर्स अभी-अभी आया है, 2022 में आया है, इसलिए ये फीचर्स के बारे में अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराने जा रहा हूँ। credit card के माध्यम से invoice पे करना है। सबसे पहले हम हमारा invoice देख लें, Extranet ओपन कर लेंगे। Extranet में Finance टैब में जाएंगे, invoice के सेक्शंस में जाएंगे। देखिए हमारा invoice आ गया है, ये हमको पे करना है। अमाउंट है फोर रुपये फिफ्टी पैसा, ये है टैक्स ओवरव्यू, आप लोगों का भी इस, इसी प्रकार से टैक्स आता होगा, और commission one thirty five rupees है जो ये दिखा रहा है। ये, अ, जो अमाउंट है total one thirty nine rupees fifty पैसा ये मुझे पे करना है। तो ये अमाउंट मैं किस प्रकार पे करूँगा credit card के माध्यम से, ये मैं आप लोगों को आज बताने जा रहा हूँ। तो इसके लिए हमको ये आउटस्टैंडिंग बैलेंस के नीचे डॉक्यूमेंट नेम और यहाँ पे एक ब्लॉक दिया है, इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। तो ये सभी सिलेक्ट हो जाएंगे, एक साथ हम one thirty nine rupees fifty पैसा पे कर देंगे। तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है pay all invoice online, online जो दिया हुआ है यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है, वेट करना है। ये बहुत सरल, अ, प्रोसेस है, इसमें कोई ओटीपी नहीं आता, कुछ नहीं आता, सीधे पेमेंट हो जाता है। Please select your payment method. अगर आपका वीज़ा कार्ड है तो वीज़ा में, अगर आपका credit card वीज़ा है तो वीज़ा में सिलेक्ट करना है, मास्टर कार्ड है तो मास्टर में सिलेक्ट करना है। मेरा credit card वीज़ा है, मैं वीज़ा में सिलेक्ट करने जा रहा हूँ। यहाँ पे हमें कार्ड की डिटेल डालना है। देखिए अमाउंट यहाँ लिख के आ रहा है one thirty nine rupees fifty पैसा विथ वीज़ा। यहाँ पे कार्ड का डिटेल डालना है, जैसा कि मैं अपना डिटेल डालने जा रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने अपना credit card डिटेल यहाँ डाल दिया है। अब इसके बाद कंटिन्यू में मुझे क्लिक करना है। Credit card डिटेल डालने के बाद कंटिन्यू में क्लिक करना है। अगर आपको लगता है कि इसके पीछे वाला डिटेल आपने गलती से वीज़ा ले लिया, आपको दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो आप ये प्रीवियस का बटन भी क्लिक कर सकते हैं। अभी मेरा सब डिटेल सही है, मैं कंटिन्यू में क्लिक करने जा रहा हूँ।
बोल रहा है प्लीज़ वेट। अब ये ये आ गया है, ये आपको बता रहा है, प्रीव्यू बता रहा है कि आपका one thirty nine rupees fifty पैसा है, वीज़ा है, ये आपका कार्ड डिटेल्ड है, ये वगैरह वगैरह ये सब नाम दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा। अगर आपको सब सही लगता है तो पे में क्लिक कर दीजिए। अगर आपको लगता है कि कुछ एडिट करना है तो अगेन प्रीवियस की बटन यहाँ दी हुई है, इसको आपको प्रेस करना है। तो मेरे हिसाब से सब कुछ सही है, मैं पे में क्लिक कर दूंगा। बस यही बटन है पे। मैं प्ले मैं पे में क्लिक करूंगा, credit card के माध्यम से पेमेंट हो जाएगी। ये मैंने पे पे क्लिक कर दिया है। Please wait, your request has been processed, ये हो गया। अभी हमारा पेमेंट हो गया है। अभी यहाँ पे देखिए क्या लिख के आ रहा है, finance invoice payment results, the payment status for invoice this is this, payment has already been authorised, ये लिख के आ गया है। इसका मतलब आप समझ जाइए कि आपके credit card से पैसे कट हो चुके हैं। अब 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 अभी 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 भी आप ये देख रहे होंगे Finance टैब में अगर आप क्लिक करेंगे, यहाँ invoice बता रहा है, दो invoice अभी बता रहा है, जो आपने पेमेंट कर दिया है वो invoice अभी भी बता रहा है। वो इसलिए बता रहा है क्योंकि invoice अभी वहाँ अपडेट नहीं हुआ है। इसको अपडेट होने के लिए वन से टू डेज़ का समय, वर्किंग डेज, वन से टू डेज़ का वर्किंग डेज लग सकता है। पर आपका पेमेंट हो चुका है, आपके credit card से पैसे कट चुके हैं। इस प्रकार के पेमेंट में कोई भी ओटीपी नहीं आता है, सीधे पेमेंट हो जाती है। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आप आ, मुझे कुछ बोलना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।